जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के बारे में आपको बारीकी से बताया जाएगा, बिल्कुल ही बेसिक लेवल से बताया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर यदि आप इस चैनल पर नए आए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नीचे लाल कलर का बटन दिया हुआ उसे दबा के जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं इस तरह का नॉलेजफुल कंटेंट लेकर के आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए, ठीक है। तो चलिए एक एक करके समझते हैं परिभाषा और उदाहरण के साथ कि परिमेय संख्या क्या होता है और इसको इसको जो है कि क्या क्या इसका उदाहरण होगा और अपरिमेय संख्या क्या होता है, ठीक है। देखिए पहला में है हम लोग का परिमेय संख्या, इसको अंग्रेजी में कहते हैं रेशनल नंबर। क्या कहेंगे? रेशनल नंबर, ठीक है। दूसरा है अपरिमेय संख्या, इसको अंग्रेजी में कहते हैं इरेशनल नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो परिभाषा होगा, इसका परिभाषा ऐसा होगा कि वैसी संख्या, सबसे पहले परिभाषा को समझ लेंगे तब जाकर के उदाहरण समझेंगे, ठीक है। तो वैसी संख्या वैसी संख्या जो या जिसे जिसे लिखेंगे, जिसे p बट्टे q के रूप में हो, कैसा? P बट्टे q के रूप में लिखा जा सके, लिखा लिखा जा सके, लिखा जा सके, उसे क्या कहेंगे? तो परिमेय संख्या कहेंगे, ठीक है। इसको उदाहरण के साथ समझते हैं। इसमें आपको एक और कंडीशन याद रखना पड़ेगा, परिमेय संख्या p बट्टे q के रूप में तो होता ही है, लेकिन q is equal to not zero, यानी कि q zero के रूप में नहीं होना चाहिए, q का मान जीरो के रूप में नहीं होना चाहिए। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप याद रखेंगे। चलिए इसको उदाहरण देखिए, इसमें उदाहरण क्या क्या होगा, जैसे चार पाँच चार आठ या फिर नौ बट्टे सात, या फिर आपको इस तरह से रहेगा क्या, रूट में कितना, रूट में सोलह या फिर रूट में नौ। अब आप ये कहेंगे कि सर ये पाँच जो है, पाँच के बट्टा में कुछ तो नहीं है, यहाँ पर क्या होगा, देखिए पाँच के बट्टा में कुछ नहीं तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, अपने मन से एक दे सकते हैं। तो ये क्या आ गया, पी बट्टे क्यू के रूप में आ गया, ठीक है, पी बट्टे क्यू के रूप में आ गया, पी के जगह पर पाँच और क्यू की जगह पर एक हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर नौ बट्टे सात है, ये जो है पहले से पी बट्टे क्यू के रूप में लिखा हुआ है, अर्थात यह क्या होगा, परिमेय संख्या होगा। और रूट अंडर सोलह, रूट अंडर सोलह को क्या कहेंगे, ये भी एक परिमेय संख्या है। कैसे, क्योंकि यह जो है रूट अंडर सोलह का वर्गमूल हो जाता है कितना, वो चार होता है। अब इस चार को हम लोग लिख सकते हैं क्या, चार बट्टे एक लिख सकते हैं, तो यह परिमेय संख्या होगा रूट अंडर सोलह, ठीक है। उसी प्रकार रूट अंडर नौ क्या होगा, परिमेय संख्या होगा। इसका रूट नौ का वर्गमूल कितना होता है, तीन होता है, इसको लिख सकते हैं कितना, तीन बट्टे एक। लेकिन यहीं पर अगर बात करें किसका, रूट अंडर सेवन का, यह परिमेय संख्या होगा तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि इसको रूट के अंदर से बाहर नहीं कर सकते हैं, ठीक है, रूट के अंदर से बाहर नहीं कर सकते हैं, इसलिए इसको पी बट्टे क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, तो इसलिए परिमेय संख्या नहीं होगा। तो अपरिमेय संख्या का परिभाषा क्या होगा, जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा, क्या कि वैसी संख्या, वैसी संख्या, वैसी संख्या जिसे p बट्टा क्यू के रूप में, p बट्टा क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सके, ठीक है, नहीं लिखा जा सके, जा सके, उसको क्या कहेंगे, उसको क्या कहेंगे, तो उसको कहेंगे अपरिमेय संख्या, यानी कि इरेशनल नंबर। इसको उदाहरण के तौर पर अगर यदि लेंगे, उदाहरण में क्या क्या आ जाएगा, कोई भी रूट वाली संख्या जिसको कि रूट से बाहर नहीं निकाला जा सकता, जैसे रूट अंडर सेवन हो जाएगा, रूट अंडर फाइव हो जाएगा या रूट अंडर ट्वेल्व हो जाएगा, ये सब सभी संख्या क्या है, अपरिमेय संख्या है। लेकिन यहाँ पर बात करें अगर रूट अंडर पच्चीस का, ये क्या होगा, ये परिमेय संख्या होगा। क्यों होगा, क्योंकि इस, इसको क्या किया जा सकता है, रूट से बाहर निकाला जा सकता है। 25 का वर्गमूल 5 होता है, तो 25 से 5 बाहर निकल गया तो इसका वर्गमूल निकल गया, तो रूट के बाहर निकल गया, कहने का मतलब क्या होगा, इसको पी बट्टे क्यू के रूप में लिखा जा सकता है, अर्थात ये क्या होगा, एक परिमेय संख्या होगी, ठीक है। तो इस तरीके से मैं उम्मीद करता हूं कि आज के इस वीडियो में आप परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के बारे में पूरा अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।